ये बात तो सच है कि ज़िंदगी में हर चीज़ को रिप्लेस मोबाइल फ़ोन ने कर लिया है। परिवार के बीच में भी बैठे होते हैं तो भी नज़र मोबाइल पर रहती है। किसी फ्रेंड सर्कल में पार्टी में जाते हैं तो भी मोबाइल देखते हैं। वर्क प्लेस पर तो मोबाइल देखने का एक अलग ही मज़ा होता है और वर्क प्लेस पर भी अगर बॉस आंखों के सामने बैठा हो तो फिर वॉशरूम में जाकर मोबाइल पर टाइम स्पेंड हो जाया करता है। लेकिन अब एक कंपनी ने बाथरूम में जाकर मोबाइल पर टाइम स्पेंड करने वालों के खिलाफ एक बहुत ही अहम कदम उठाया है और एक्शन लिया है। इस कंपनी ने अपने ऑफिस के बाथरूम्स में CCTV कैमरास लगा दिए हैं, नजर रखने के लिए कि कौन कितनी देर तक बाथरूम में बिता रहा है और बाथरूम में बैठकर कितनी देर मोबाइल देख रहा है या फिर स्मोक कर रहा है। सोशल मीडिया पर अब बाथरूम में बैठे मोबाइल देखते हुए इन एम्प्लॉयज़ की पिक्चर्स वायरल हो रही है, जिसके बाद लोगों ने कंपनी और कंपनी के बॉस पर बड़ा सवाल खड़ा किया है कि कैसे ये बॉस एम्प्लॉयज़ की प्रिवेसी का हनन कर रहा है। कंपनी के दूसरे एम्प्लॉयज़ का कहना है कि कुछ ही समय पहले उनके कंपनी की मीटिंग हुई थी। इस मीटिंग में बाकी एम्प्लॉयज़ को बाथरूम में बैठे इन एम्प्लॉयज़ की तस्वीरें दिखाई गई और उसके बाद कंपनी के इस नए रूल के बारे में वार्निंग दी गई कि बाथरूम में कोई भी जितना भी समय बिताएगा इसकी जानकारी बॉस के पास इस CCTV कैमरा के जरिए पहुंचेगी और ये भी पता चल जाएगा कि बाथरूम में जाकर किसने कितनी देर मोबाइल देखा है, कितनी देर स्मोक किया है और ऑफिस का टाइम वेस्ट किया है। किसी तरह से ये पिक्चर्स सोशल मीडिया पर वायरल हो गई, जिसके बाद कंपनी और बॉस दोनों पर सवाल खड़े हो गए। हालांकि बाद में जब मुसीबत सर आई तो बॉस इस सिचुएशन से भागता नजर आया और उसने कहा कि हमने ऐसा नहीं किया है और ये पिक्चर्स गलत हैं, हमारे ऑफिस में ऐसा हुआ ही नहीं है। वहीं कंपनी के एम्प्लॉयज़ का कहना है कि हमें ये पिक्चर्स मीटिंग में दिखाई गई और इन पिक्चर्स को दिखाकर धमकी दी गई कि ये ऑफिस का रूल है, जो भी बाथरूम में टाइम बिताएगा वो एक्सपोज हो जाएगा CCTV कैमरा के जरिए। ये कंपनी साउथ चाइना की है, एक टेक कंपनी है जहां का ये मामला सामने आया है। वैसे कंपनीज में कई एम्प्लॉयज़ होते हैं जो इन्हीं चीज़ों में टाइम वेस्ट करते हैं। इस तरह से टाइम वेस्ट करने वाले एम्प्लॉयज़ पर लगाम कैसे कसी जाए, कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर शेयर करें।